हेलो दोस्तों, मैं हूं Rakesh Kapoor एडवोकेट और आप देख रहे हैं जुडिशियल कंपटीशन टाइम्स की लाइव सेशंस। जो लोग जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं और ऑनलाइन कोचिंग क्लासरूम्स को ज्वाइन करना चाहते हैं वो मेरी website judicial competition times dot in पर विजिट करके एनरोल करके क्लासरूम्स को ज्वाइन कर सकते हैं। आज का टॉपिक है section 311A of CrPC, यानी कोर्ट की पावर के वो किसी भी पर्सन को डायरेक्शन दे सकती हैं कि वो अपनी हैंडराइटिंग का सैंपल या सिग्नेचर का सैंपल कोर्ट ऑफ लॉ में दें। देखिए, कई बार कोर्ट के सामने ऐसा मैटर आता है जहां पर कोर्ट को यह डिसाइड करना होता है कि ये सिग्नेचर किसी पर्टिकुलर पर्सन का है या नहीं, या यह हैंडराइटिंग किसी पर्टिकुलर पर्सन की है या नहीं। तो इसी एस्पेक्ट को आज हम डिटेल में डिस्कस करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे with the help of case laws also कि इसको हमें कोर्ट ऑफ लॉ में कैसे इंप्लीमेंट करना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए आज के लेक्चर के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन के साथ। Section number 311A of CrpC court of magistrate को एम्पावर करता है कि वो किसी भी पर्सन को या accused person को during the proceedings of CrpC या ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन ये ऑर्डर पास कर सकते हैं कि वो किसी हैंडराइटिंग को या सिग्नेचर का सैंपल दे सकते हैं। ज़रूरत क्यों पड़ती है? ज़रूरत इसलिए पड़ती है कि हो सके कोई हैंडराइटिंग क्वेश्चनेबल हो, डिस्प्यूटेड हो। अब ये एलिसिट करने के लिए बेसिकली ये हैंडराइटिंग इस accused person या उस पर्सन की हैंडराइटिंग में ही था या नहीं, तो उसके लिए उस पर्सन को या accused person को कोर्ट डायरेक्शन देती है कि आप इसका सैंपल दे दो, ताकि हम उसे या तो किसी एक्सपर्ट के पास भेज दें इन्वेस्टिगेशन के लिए, मिलान करने के लिए, मैचिंग के लिए, या कोर्ट खुद से भी एक्सपर्ट्स की भी एक्सपर्ट है और वो खुद से भी मैच करके उसको कंक्लूजन ड्रॉ कर सकती है कि ये accused person या उस पर्सन के हैंडराइटिंग में है या नहीं। तो सबसे पहले हम इस सेक्शन को देख लेते हैं कि सेक्शन में क्या लिखा है। सेक्शन ये कहता है कि कोई भी फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट किसी भी पर्सन को, चाहे वो accused person हो चाहे वो accused person नहीं भी है, वो विटनेस भी हो सकता है, उसको during the course of investigation या during the course of any proceedings which are conducted before the magistrate under the provisions of CrPC ये ऑर्डर पास कर सकते हैं कि वो कोई भी सिग्नेचर या हैंडराइटिंग का सैंपल दे दें। लेकिन क्या हम सभी मामलों में जहां पर भी एप्लीकेशन लगाएंगे बीइंग अ बीइंग अ प्रोसिक्यूटर या अदरवाइज कि कोर्ट हमारी इस एप्लीकेशन को अलाउ कर दे, क्या कोर्ट और भी किसी पैरामीटर्स या कंडीशन को देखती है इससे पहले कि कोर्ट डायरेक्शन पास करे कि आप इस हैंडराइटिंग का सैंपल दीजिए या इस सिग्नेचर का सैंपल दीजिए? यस, इसमें हमें एक और कंडीशन को देखना होता है। अगर वो फुलफिल नहीं होती तो कोर्ट ऐसा डायरेक्शन पास नहीं कर पाएगी। अब वो कंडीशन क्या है?
कंडीशन ये है कि कोई पर्सन जिस मुकदमे में, जिस केस में कोई इन्वेस्टिगेशन चल रही है और वही मैटर कोर्ट के सामने आया है और उस मैटर में उस पर्सन की गिरफ्तारी यानी कि अरेस्ट हुई हो, अगर किसी accused person की या किसी पर्सन की arrest in that particular case in which the matter is before the court, और वहां पर हम ये सीक कर रहे हैं कि कोर्ट से कि वो ऑर्डर पास कर दे इसमें किसी भी हैंडराइटिंग के सैंपल को लेने के लिए, तो वहां पर कोर्ट तभी ऑर्डर पास करेगी अगर उस पर्सन को जिसको आप सैंपल देने के लिए बोल रहे हैं उसका अरेस्ट उस केस में हुआ हो तो ही, अदरवाइज नहीं। तो ये कंडीशन है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, अगर हम इस सेक्शन को ही देखें खाली और उसके बेसिस पर ये सोचें कि हम जुडिशरी के क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे या कोर्ट ऑफ लॉ में प्रैक्टिस कर पाएंगे या एज अ जज किसी मैटर्स को डिस्पोज ऑफ कर पाएंगे, तो अपने आप में कोई भी सेक्शन मैं कहूँगा कंप्लीट नहीं होती। हमें और भी क्राइटेरिया सिनारियोज को देखना पड़ता है और उसमें हमें मदद लेनी पड़ती है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के या किसी भी हाई कोर्ट के जजमेंट्स की। तो चलिए ज़रा देख लेते हैं हमारे पास अलग अलग डिफरेंट एंगल्स के साथ कौन कौन से ऐसे जजमेंट्स हैं जिसको हमको ध्यान में रखने की ज़रूरत है। तो हमारे पास सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि क्या section 311A of CrpC ये Article 20 clause 3 of Constitution of India का वॉयलेशन करती है? देखिए, इससे पहले मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस करूं, यहां पर मैं आपको बताता चलूं कि आर्टिकल 20 क्लॉज 3 ये कहती है कि no person shall be compelled to be a witness against himself, यानी हम किसी भी पर्सन को कंपेल नहीं कर सकते कि वो अपने ही खिलाफ एविडेंस प्रोवाइड करे, अपने ही खिलाफ गवाही दे। गवाही देने का मतलब है कि कोई भी एविडेंस अफोर्ड करे। तो अगर हम किसी accused person को ये कहते हैं कि आप अपना हैंडराइटिंग का सैंपल दे दीजिए या अपने सिग्नेचर का सैंपल दे दीजिए, तो क्या हम उसे एविडेंस अफोर्ड करने के लिए नहीं बोल रहे हैं? यही क्वेश्चन कोर्ट के सामने आया था और उसी को कोर्ट ने डिसाइड किया। तो चलिए देख लेते हैं कि कोर्ट के सामने क्या मैटर था और कोर्ट ने उसको कैसे इंटरप्रेट करके क्या कंक्लूजन ड्रॉ किया है। तो इस केस में हमारे पास एक केस है State of Bombay versus Kathi Kalu Oghad, 1961 Supreme Court, page number 1808 में पब्लिश हुआ है ऑल इंडिया रिपोर्टर में। अब इसमें देखते हैं कि है क्या बेसिकली। देखिए, कोर्ट के सामने एक इशू था और इशू था in relation to comparison of handwriting of accused person with other handwriting, और कोर्ट के सामने ये भी इशू था कि क्या आर्टिकल 20 क्लॉज 3 का सेक्शन नंबर 311 ऑफ CrpC कहीं वॉयलेशन तो नहीं करता। तो बेसिकली कोर्ट को यहाँ पर यह देखना था कि accused person की जो हैंडराइटिंग है, अगर उसका मिलान, उसका मैच हम किसी और पर्टिकुलर हैंडराइटिंग के साथ करते हैं तो क्या हमारा जो फंडामेंटल राइट है जो आर्टिकल 20 क्लॉज 3 में मेंशन किया है उसका कहीं वॉयलेशन तो नहीं होता है ना। तो चलिए जरा एनालिसिस में देख लेते हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने इसको कैसे डिसाइड किया।
इस केस को honourable former chief justice B N Sinha की बेंच ने प्रोनाउंस किया था और इसमें उन्होंने कहा कि यह बात सही है कि आर्टिकल 20 क्लॉज 3 हमें सेल्फ इंक्रिमिनेशन के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। आगे उन्होंने कहा कि self incrimination must conveying information based upon the personal knowledge of the person giving the information. Self incrimination जो है वो हमेशा इस आधार पर होनी चाहिए कि वो accused person की पर्सनल नॉलेज से डराइव होनी चाहिए। अगर कोई चीज ऑलरेडी आपको पता है तो वहां पर उसे सेल्फ इंक्रिमिनेशन नहीं कहते। सेल्फ इंक्रिमिनेशन का मतलब होगा कि कोई बात किसी पर्सन को पता है लेकिन इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को नहीं पता, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी उससे पूछती है तो क्या वो उसे कंपेल कर सकती है कि आप खुद ही एविडेंस अफोर्ड करो हमें और उसको हम कोर्ट ऑफ लॉ में इस्तेमाल करेंगे तुम्हारे खिलाफ? तो हमारा आर्टिकल 20 क्लॉज 3 इसी बात का प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, ठीक है ना। तो अगर सेल्फ इंक्रिमिनेशन की बात करें तो वो डराइव होती है पर्सनल नॉलेज से, क्योंकि जो बात इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को पहले से ही पता है तो वहां पर हम उसे तो नहीं कंपेल करेंगे ना कि आप अपने खिलाफ एविडेंस दो, हमारे पास तो पहले से ही एविडेंस है बीइंग इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, ठीक है ना। तो चलो आगे बढ़ते हैं, फिर क्या हुआ आगे वो कहते हैं it can not include merely the mechanical process of producing document in court which may throw a light on any of the points in controversy. देखो, जब कभी भी कोर्ट के सामने कोई भी प्रोसीडिंग्स चलती हैं तो कोर्ट उसमें किसी डॉक्यूमेंट्स को समन करने के लिए या अदरवाइज भी कोर्ट में डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करने के लिए ऑर्डर पास करती है। अगर कोर्ट के इस मैकेनिकल प्रोसेस में कोई भी डॉक्यूमेंट कोर्ट में प्रोड्यूस किया जाता है तो उसको हम ये नहीं कह सकते कि it is against the protection which is provided under article 20 clause 3। Basically court अगर किसी भी डॉक्यूमेंट को मंगाने की बात करती है या किसी भी चीज़ को मंगाने की बात करती है आर्टिकल्स थिंग्स को, तो वो कोई भी कोर्ट के सामने अगर कंट्रोवर्सी होती है तो उसको डिसाइड करने के लिए कोर्ट ऐसा करती है। उसमें हम ये नहीं कह सकते कि कोर्ट ने एविडेंस मंगाने के लिए बोला है, अंडरस्टैंड। चलिए आगे कोर्ट ने क्या एनालाइज किया। कोर्ट ने पैराग्राफ नंबर 12 में यह कहा, to make a statement self incriminatory it must be of such a character that by itself it should have a tendency of incriminating accused. देखिए पैराग्राफ नंबर 2 से बात क्लियर है कि जो भी स्टेटमेंट हो वो ऐसी स्टेटमेंट होनी चाहिए जो सेल्फ इंक्रिमिनेटिंग नेचर की हो और उसका टेंडेंसी ऐसा हो, उसका कैरेक्टर ऐसा हो कि वो अक्यूज पर्सन को इंक्रिमिनेट कर रही हो किसी ऑफेंस में। अगर accused person की स्टेटमेंट खुद से ही उसे किसी ऑफेंस में इंक्रिमिनेट नहीं कर रही, उसका कैरेक्टर, उसकी टेंडेंसी ऐसी नहीं है कि वो किसी केस में इंक्रिमिनेट हो रहा है, तो वहां पर हम ऐसी स्टेटमेंट को सेल्फ इंक्रिमिनेटिंग स्टेटमेंट नहीं बोल सकते, ठीक है।
चलिए आगे आगे उन्होंने कहा स्पेसिमेन, हैंडराइटिंग और signature और finger impressions by themselves are no testimony at all. वो कहते हैं अगर आपने किसी को बोला है कि आप अपना सैंपल दीजिए हैंडराइटिंग का या signature का या फिंगर के इंप्रेशंस दे दीजिए, ये अपने आप में कोई भी टेस्टिमोनियल्स नहीं होते। आगे कोर्ट ने यह भी कहा they are neither oral और द डॉक्यूमेंट्री एविडेंस. ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी नहीं होती और ये ओरल एविडेंस भी नहीं होती, लेकिन ये तीसरी कैटेगरी की एविडेंस होती है जो कि टेस्टिमनी की लिमिट से बाहर आती है। इसका मतलब ये निकला कि अगर हम किसी को फिंगर इंप्रेशंस के बारे में बोल रहे हैं कि उसका सैंपल दे दीजिए, तो क्या ये कोई ओरल एविडेंस है? वो कहते हैं नहीं। क्या ये डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है? कहते हैं वो भी नहीं। ये एक्चुअल में टेस्टिमनी की दायरे में आती ही नहीं है। ठीक है, आगे क्या हुआ? आगे उन्होंने कहा पैराग्राफ नंबर 33 में, the evidence of specimen, handwriting और impressions of the accused person's fingers, palm और foot will incriminate him only if on the comparison of these certain other handwritings or certain other impressions, identity between the two set is established. हमने accused person से कहा कि आप अपने हैंडराइटिंग का सैंपल दे दो, उसने दे दिया। हमारे पास एक सैंपल ऑलरेडी पड़ा हुआ है, अभी तक कोई भी इंक्रिमिनेशन नहीं हुआ। अब इंक्रिमिनेशन होगा कब? जब हम इस सैंपल को जो हमने अक्यूज से लिया है, हमारे पास जो ऑलरेडी सैंपल पड़ा है उसके साथ मैच करेंगे। अगर उसकी वजह से कोई आइडेंटिटी एस्टैब्लिश होती है, अगर दोनों को कंपेयर करने के बाद पता चलता है कि हाँ ये हैंडराइटिंग इसी पर्सन की है, तब वहां पर हम बोल सकते हैं कि कोई भी कंपैरिजन से कोई इंक्रिमिनेटिंग सर्कमस्टांस मिला है। लेकिन सिंपली अगर हम किसी को ये बोलें कि आप सैंपल दे दीजिए, तो सैंपल से कोई भी इंक्रिमिनेशन नहीं होता, ये कोर्ट ने बोला है। आगे वो कहते हैं by themselves these impressions और handwriting do not incriminate the accused person और even tend to do so. Simply अगर हम उसे कह रहे हैं कि आप सैंपल दे दो तो उससे कोई भी इंक्रिमिनेशन नहीं होता। That is why it must be held that by giving these impressions or specimen handwritings, the accused person do not furnish evidence against himself. तो मात्र या ओनली मेयरली अगर हम उसको ये कहते हैं कि भाई साहब आप अपना फिंगर इंप्रेशंस दे दीजिए, सैंपल दे दीजिए, तो उससे वो पर्सन कहीं पर भी इंक्रिमिनेट नहीं होता। इंक्रिमिनेट होता है जब उसकी मैचिंग हो जाती है और ये एस्टैब्लिश हो जाता है कि ये ऑफेंस या ये हैंडराइटिंग इसी पर्सन के द्वारा किया गया, इसी ने लिखा है और उसी के द्वारा कोई अपराध हुआ या नहीं हुआ, जो भी कोर्ट एलिसिट करना चाहती है उसके रिलेशन में।
और आगे कोर्ट ने यह भी कहा, तो when an accused person is compelled to give a specimen handwriting और impression of his finger, palm और फुट, यानी कि जब हम कभी भी किसी accused person को ये कहते हैं कि यार अपने पाम का इंप्रेशन दे दो, अपने फिट का इंप्रेशन दे दो, हैंडराइटिंग का सैंपल दे दो, सिग्नेचर का सैंपल दे दो, तो हम इतना तो कर रहे हैं कि उसे कंपेल कर रहे हैं कि तुम गवाह बन जाओ, लेकिन हम उसे इस बात के लिए कंपेल नहीं कर रहे कि वो अपने ही खिलाफ गवाह बने। देखो दोनों बातों में फर्क है। किसी को ये कहना कि आप अपना सैंपल दे दो, हम उसे एज अ विटनेस तो प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन हम उसे ये कंपेल नहीं कर रहे कि आप अपने ही खिलाफ गवाही दो। दोनों में सुप्रीम कोर्ट ने कहा डिफरेंस है, तो कंफ्यूज नहीं होना दोनों में। एक तरफ तो सिंपल हम उसको कंपेल कर रहे हैं कि आप विटनेस बन जाओ, लेकिन विटनेस इस चीज का नहीं कि आप अपने खिलाफ एविडेंस दो। कोर्ट ने इस पॉइंट पर दोनों को डिफरेंशिएट किया है। You understand? चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे पास एक और क्वेश्चन है जो कि किसी लैंडमार्क जजमेंट से डिसाइड किया जाना चाहिए। क्वेश्चन ये है कि अगर मान लो CrpC में कोई भी स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है वॉइस सैंपल देने का, तो क्या मजिस्ट्रेट एम्पावर्ड है कि वो किसी मैटर में वॉइस सैंपल देने के लिए ऑर्डर पास कर सकते हैं? हालांकि CrpC में हैंडराइटिंग के बारे में सिग्नेचर का तो सैंपल देने के बारे में बात की गई है, लेकिन उन्होंने ये नहीं कहा कि वॉइस के सैंपल के बारे में भी कोई प्रोविजन है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में हमारे पास एक केस है Ritesh Sinha versus state of Uttar Pradesh and another, 2019 का मामला है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है और ये थ्री जजेस बेंच का जजमेंट है। इस केस में क्या हुआ जरा देख लेते हैं। इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास पावर है कि वो वॉइस के सैंपल के लिए ऑर्डर पास कर सकते हैं, और ये जो पावर दी गई है मजिस्ट्रेट को, ये दी गई है by interpreting the provisions under article 143 of constitution of India, यानी कि मजिस्ट भी मजिस्ट्रेट भी एम्पावर्ड है कि वो वॉइस सैंपल के लिए ऑर्डर पास कर सकते हैं। एक और क्वेश्चन है जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट भी है और कोर्ट में इसका काफी ज्यादा इस्तेमाल भी होता है। क्या विक्टिम को या complainant को हम बोल सकते हैं कि भैया आप भी सैंपल दो, आप भी हैंडराइटिंग का, सिग्नेचर का सैंपल दीजिए कोर्ट में, ऐसा बोल सकते हैं, कंपेल कर सकते हैं? इस पर भी कोर्ट ने एनालिसिस किया और क्या कहा जरा देख लेते हैं। इस केस में हमारे पास एक केस है Sandeep Kaur and another versus Union Territory Chandigarh, ये 2022 का मामला है, टेंथ मार्च रिसेंट है ये, Punjab and Haryana high court का केस है ये। इस केस में यह हुआ कि कोर्ट ने कहा कि ठीक है, section 311A में स्पेसिफिकली ये बात तो लिखी है कि accused person या कोई और any other person, accused person या एनी अदर पर्सन, तो एनी पर्सन का मतलब तो कोई भी हो सकता है, तो एनी पर्सन का मतलब तो complainant भी हो सकता है, विक्टिम भी हो सकता है, तो क्या हम इनको भी बोल सकते हैं कि आप सैंपल दे दो? तो अब हमें किसी के जजमेंट से ये एनालाइज करना पड़ेगा कि बेसिकली उनके खिलाफ ये सैंपल देने के बारे में कुछ प्रोविजन है, कहीं लिखा है। तो चलो देखते हैं क्या है।
यहां पर उन्होंने कहा since the order within the ambit of the substantial provision can not be made unless the proviso the accused or the accused person concerned has been arrested in connection with the investigation. देखो यहां पर दो बातें इस्तेमाल की गई थी, एक तो accused person और दूसरा एनी अदर पर्सन। लेकिन एक कंडीशन भी लगाई थी, आपको याद है मैंने शुरू में बताया था इस कंडीशन के बगैर कोर्ट ऑर्डर पास नहीं करेगी। कंडीशन ये थी कि उस पर्सन की गिरफ्तारी उस केस में हुई हो। अब यहां पर complainant की तो गिरफ्तारी नहीं हो सकती, उसका तो अरेस्ट नहीं हो सकता, विक्टिम का तो अरेस्ट नहीं हो सकता, तो फिर हम अगर इनका अरेस्ट नहीं हो सकता तो फिर इनके खिलाफ ऑर्डर भी पास नहीं कर सकते कि वो कोई भी सैंपल दे। You understand? तो this is what the court has held here. तो यही उन्होंने कहा कि ठीक है, उनके खिलाफ नहीं बोला जा सकता कि आप अपना सैंपल दीजिए। एक और क्वेश्चन है हमारे पास कि अगर मान लो कोर्ट ने ऑर्डर पास नहीं किया किसी accused person के खिलाफ कि आप अपने हैंडराइटिंग का या signature का सैंपल दीजिए, लेकिन वो पर्सन खुद से ही signature का सैंपल दे देता है, तो क्या ऐसा signature section 311A के एम्बिट में आएगा या वहां पर accused person के राइट्स वॉलेट हो जाएंगे, fundamental right under article 20 clause 3 of constitution violate हो जाएगा। इसके रिलेशन में हमारे पास एक केस है Baljor Singh versus state of Uttar Pradesh and another. ये नाइन्थ ऑफ अप्रैल 2018 को प्रोनाउंस हुआ और इसमें उन्होंने कहा कि इस केस में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर ने accused person से ये कहा था कि आप अपना सैंपल दे दीजिए signature का, और उसने दे दिया। Section 311A magistrate को एम्पावर करता है कि वो accused person को डायरेक्शन दे सकता है कि आप अपने signature का सैंपल दे दो, लेकिन सेक्शन ये नहीं कह रहा कि accused person खुद से ही अगर सैंपल देना चाहता है तो वहां पर किसी भी तरह से हमारे सेक्शन का वॉयलेशन होता हो या वॉलंटरी अगर वो सैंपल देना चाहता है वो नहीं दे सकता। अगर वॉलंटरी देना चाहता है तो नो प्रॉब्लम, तो दे सकता है। आगे उन्होंने ये भी कहा कि the absence of an order under section 311A of CrPC in case of specimen signature being given by any person including the accused will not vitiate the analysis where those specimen signature have been given voluntary. वो कहते हैं अगर कोर्ट की डायरेक्शन पर स्पेसिमेन दिया हो या वॉलंटरीली दिया हो, उसकी एनालिसिस पर क्या फर्क पड़ रहा है? क्या फर्क पड़ रहा है? कोई फर्क नहीं पड़ रहा। दोनों सिचुएशन में जो फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी से एनालिसिस की रिपोर्ट आएगी वो तो सेम ही होगी, तो वहां पर कहीं पर भी कोई और अदरवाइज इफेक्ट नहीं पड़ रहा। So this is all in relation to section number 311A of CrPC. मैं उम्मीद करता हूं आपको ये लेक्चर अच्छे समझ में आया होगा और मेरी ऑनलाइन कोचिंग क्लासरूम्स को ज्वाइन करने के लिए आप मेरी website judicial competition times dot in पर विजिट करके एनरोल कर सकते हैं और ये classrooms higher judiciary, lower judiciary और प्रोसिक्यूशन ऑफिसर्स सभी के लिए मौजूद है। इसके अलावा मेरा चैनल, यूट्यूब चैनल जो कि Rakesh Kapoor के नाम से है, उसे भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए और उस पर ऑल नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करके उसे एनेबल कर लीजिए ताकि मेरे सारे वीडियोस आपको समय समय पर और सबसे पहले मिल जाएं। So that is all in relation to this. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।